Hello everyone, this is MADAN Mohan Tiwari and you are watching our channel FINANCIAL PANDIT। एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूं दोस्तों। हर दिन एक नया वीडियो आपको मैं एजुकेट करता हूं। ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब भी कुछ नया हो मार्केट में, कुछ भी MUTUAL FUND से रिलेटेड, कुछ भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट से रिलेटेड या कोई भी ऐसा इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी जो आपके इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत प्रॉफिटेबल हो, तो मैं हमेशा आपके लिए लेके आऊँगा। दोस्तों ये जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके इन्वेस्टमेंट के लिए और बहुत ही शॉर्ट टाइम में बहुत ज़्यादा रिटर्न लेने के लिए। कई बार लोग ये सोचते हैं कि क्या MUTUAL FUND से भी ज़्यादा रिटर्न किसी ऐसा इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट है जिसके थ्रू हम ले सकते हैं। ऑफकोर्स आप ये सोच रहे होंगे कि स्टॉक मार्केट है, स्टॉक मार्केट से हम बहुत जल्दी रिटर्न ले सकते हैं। देखो दोस्तों, मैं आज जो आपको बताऊंगा वो स्टॉक मार्केट नहीं है, एक ऐसा इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट जो MUTUAL FUND से भी ज़्यादा रिटर्न दे देता है। आप हमेशा एक MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करते हो, एक स्ट्रैटेजी बनाते हो, आपका एक पोर्टफोलियो बनाते हो, अपने फंड का ऐसा सिलेक्शन करते हो कि आपका पोर्टफोलियो पूरा डाइवर्सिफाई होता है और रिटर्न आपको 15 से 20% का ऑन द एवरेज आपको मिलता है। मैं जो आज बात करूंगा, जिस प्रोडक्ट के बारे में बात करूंगा, इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट के बारे में बात करूंगा, वो आपको रातों रात हो सके तो 100% या रातों रात आपका पैसा दुगना हो, और अगर आप उसे कुछ महीने, 4 महीने, 5 महीने छोड़ दिए तो 200% तक आपको रिटर्न मिल जाएगा। दोस्तों आप सुन के चौंक गए होंगे, 200% तक रिटर्न कुछ महीनों में, ये कैसे पॉसिबल है? एग्जैक्टली पॉसिबल है। आज जो मैं बात करूंगा, मैं सबसे पहले कुछ एक कंपनी आपके सामने लेके आता हूं, एक ऐसी कंपनी जो 2019 में जिसका ipo आया हुआ। तो रातों रात कमाने का तरीका एक ही है, अगर अच्छे ipo में अगर आपने पैसा लगाया तो रातों रात आप बहुत पैसा कमा सकते हो। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ipo पे बिलीव या विश्वास बनाने के लिए कुछ एक इन्फॉर्मेशन दिखाना चाहता हूँ, कुछ हिस्टोरिकल रिटर्न दिखाना चाहता हूँ जिसके बेसिस पे आप समझ सको कि कितना रिटर्न मिलता है। 2019 में कुछ एक दो ipo हैं जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दिए हैं, उसके बारे में मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ हिस्टोरिकल रिटर्न दिखाता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्यों, क्यों ये प्रोडक्ट आपके इन्वेस्टमेंट के लिए और एक अच्छा रिटर्न लेने के लिए शॉर्ट टाइम में बहुत अच्छा है। तो चलिए देखते हैं कौन ऐसा दो ऐसे ipo हैं जो 2019 में आए और आज के टाइम में मार्केट में देखोगे तो इनका रिटर्न काफ़ी अच्छा है। जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये IRCTC का शेयर का इन्फॉर्मेशन है, हिस्टोरिकल रिटर्न है। मान लो आप ipo में इन्वेस्ट किए लेकिन आपको ipo का अलॉटमेंट नहीं मिल पाया, तो आप अगर शेयर में भी पैसा लगाते हैं, जब ये कंपनी जो IRCTC है जब मार्केट में, जब सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होने लगा और उस समय अगर आप पैसा लगाते तो कितना रिटर्न मिल जाता।
ये देख सकते फर्स्ट अक्टूबर 2019 को ये सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होने लगा और उस समय उसका जो प्राइस था, मैं सिर्फ ओपन प्राइस की बात करूंगा, छः सौ छब्बीस रुपये। यहाँ पे आप देख सकते हो छः सौ छब्बीस रुपये और एक ही दिन में जो हाई गया वो नौ सौ तिरपन रुपया, यहाँ पे तीन सौ रुपये का हाई यहाँ पे मारता है। उसके साथ ही साथ अगर उसका क्लोजिंग प्राइस देखो तो सिर्फ आठ सौ इक्यासी रुपये, यहाँ पे देख सकते हो दो सौ ढाई सौ का डिफरेंस यहाँ देखने को मिला है आपको एक ही दिन के अंदर। चलिए एक नवंबर दो हज़ार उन्नीस को ठीक एक महीने बाद उस शेयर का IRCTC का जो प्राइस है आठ सौ पचासी रुपये। पहले एक अक्टूबर 2019 को छः सौ छब्बीस रुपये था और एक नवंबर दो हज़ार उन्नीस को आठ सौ पचासी रुपये यहाँ पे हो गया। चलिए एक दिसंबर 2019 को नौ सौ दो रुपये हो गया, वहीं पे एक जनवरी 2020 को नौ सौ इकतालीस रुपये नब्बे पैसा हो गया। वहीं पे अगर एक फरवरी 2020 को देखें तो बारह सौ इकतालीस रुपये देखने को मिला और 18 फरवरी 2020 को आज के टाइम में, आज अगर हम IRCTC की बात करें शेयर प्राइस का तो सात से आठ परसेंट का हाइक सिर्फ आज ही हुआ है। आज का क्लोजिंग प्राइस जो है वो सोलह सौ अड़तीस रुपये है। एक दिन में सात परसेंट का यहाँ पे रिटर्न देखने को मिला है। देखो दोस्तों, अब अगर फॉर एग्जांपल, अगर हम एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं कि मान लो छः सौ छब्बीस रुपये का फर्स्ट अक्टूबर 2019 को छः सौ छब्बीस रुपये का शेयर था, यहाँ पे आप सिर्फ 100 शेयर उठा लेते, कितने का इन्वेस्टमेंट हो जाता? 100 शेयर उठाते तो यहाँ पे बासठ हज़ार छः सौ रुपये का आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाता। एक नवंबर 2019 को वही शेयर का प्राइस आठ सौ पचासी रुपये, आपका फंड का वैल्यू कितना हो गया? आपके फंड का वैल्यू अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये। कितना यहाँ पे प्रॉफिट, यहाँ पे रिटर्न कितना आपको मिलता है? यहाँ पे आपको प्रॉफिट पच्चीस हज़ार नौ सौ का प्रॉफिट दिखता है, जो कि इकतालीस परसेंट का है। यहाँ एक महीने में आपको इकतालीस परसेंट का रिटर्न है। कई ऐसे MUTUAL FUND है, कई ऐसे इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट है जो आपको एक महीने में इकतालीस परसेंट का रिटर्न कभी दे ही नहीं सकते हैं, लेकिन आपने एक महीने में यहाँ पे देख सकते हो इकतालीस परसेंट का रिटर्न है। चलिए अगर वही पैसा एक दिसंबर 2019 को देखते तो IRCTC का जो शेयर का प्राइस था नौ सौ दो रुपये, आपका जो फंड का वैल्यू हो जाता नब्बे हज़ार दो सौ रुपये। यहाँ पे आप सत्ताईस हज़ार छः सौ रुपये का प्रॉफिट ले रहे हो। रिटर्न के मामले में कहें तो 44 परसेंट का रिटर्न मिल रहा है आपको सिर्फ तीन महीने में, तीन महीने में 44 परसेंट का रिटर्न। चलो अगले महीने चलते हैं। अगर फर्स्ट जनवरी को देखो IRCTC का शेयर का प्राइस तो नौ सौ इकतालीस रुपये है, आपके फंड का वैल्यू, आपके पास सौ शेयर पड़े हुए हैं, आपके फंड का वैल्यू चौरानवे हज़ार एक सौ रुपये यहाँ देखने को मिला है। प्रॉफिट में आपका कितना हो गया? पहले आप बासठ हज़ार छः सौ लगाए थे, यहाँ पे चौरानवे हज़ार एक सौ हो गया, इकतीस हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि रिटर्न के मामले में देखें तो पचास परसेंट का रिटर्न है।
एक अक्टूबर 2019 को आप पैसा लगाते हो बासठ हज़ार छः सौ रुपये और एक जनवरी 2020 को ऑलमोस्ट चार महीने में आपका जो पैसा है इकतीस हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट हो जाता है और पचास परसेंट का रिटर्न हो जाता है। तीन से चार महीने में पचास परसेंट का रिटर्न, इट मीन्स कि एक साल में हम कहें तो कम से कम भी डेढ़ से दोगुना पैसा आपका हो सकता है। अगर यहीं पे एक फरवरी 2020 में अगर हम देखें बारह सौ इकतालीस रुपये I R C T share का प्राइस चला जाता है, आपके फंड का वैल्यू एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ रुपये हो जाता है और प्रॉफिट देखें तो इकसठ हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट। रिटर्न के मामले में 98% का रिटर्न, इट मीन्स कि आपका पैसा सिर्फ पाँच महीने में डबल हो गया। यहाँ पे आपका पैसा पाँच महीने में डबल हो गया। कोई ऐसा शेयर नहीं है, कोई ऐसा MUTUAL FUND नहीं है जो आपको पाँच महीने में आपका पैसा डबल करके देगा। चलिए 18 फरवरी 2020 आज के डेट में अगर आपका 100 शेयर होता सोलह सौ अड़तीस रुपये के प्राइस पे, तो आज का जो लेटेस्ट वैल्यू हो जाता है एक लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ। आपको कितना का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे एक लाख एक हज़ार दो सौ रुपये, एक लाख के ऊपर आपको प्रॉफिट हो रहा है। रिटर्न के मामले में एक सौ इकसठ परसेंट का रिटर्न है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो छः से सात महीने में एक सौ इकसठ परसेंट का रिटर्न है और जिस स्पीड से IRCTC जा रहा है ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि रिटर्न के मामले में एक साल में आपका पैसा चार गुना और तीन गुना कर देगा। यहाँ पे IRCTC इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि देखा जाए तो इसका कोई कंपटीटर नहीं है, इस मार्केट में कोई भी कंपटीटर नहीं है, इसलिए IRCTC का जो मोनोपोली मार्केट है यहाँ पे इसका प्राइस बहुत हाई जा रहा है और आपका रिटर्न सिर्फ छः से सात महीना में एक सौ इकसठ परसेंट का रिटर्न हो गया। चलिए ये तो रहा एक ipo जिसमें अगर आप ipo में, आपको ipo में अलॉटमेंट नहीं मिल पाता तो अगर आप शेयर में इन्वेस्ट करते एक अक्टूबर 2019 को तो इतना रिटर्न मिल जाता। लेकिन नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट ipo की बात करते हैं। नेक्स्ट ipo जो है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये जो ipo है यहाँ पे जिस ipo को मैं लेके आया हूँ वो है उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विस। इस ये 2019 में मार्च के महीने में सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होना स्टार्ट हो गया था, ये ipo आया था। अगर इसके सेकेंडरी मार्केट में जब ट्रेड हुआ था तो 1 मार्च 2019 को इस पर्टिकुलर शेयर का प्राइस जो था वो 279 समथिंग था। एक अप्रैल 2019 को इस शेयर का प्राइस 349 था। वहीं पे 1 मई 2019 के शेयर के प्राइस का देखें तो तीन सौ चौबीस रुपये समथिंग था। वहीं पे अगर जुलाई में देखें तो यहाँ थोड़ा सा गिर गया है, दो सौ अंठानवे रुपये समथिंग का है। यहाँ पे अगर हम अगस्त में जाएँ तो दो सौ सत्तर रुपये है, यहाँ भी गिरा है। वहीं पे सितंबर में जाकर देखें तो तीन सौ चार रुपये, यहाँ पे थोड़ा सा फिर से मार्केट हाइक हुआ है। और एक सितंबर 2019 को जो तीन सौ चार रुपये है वही आप देखोगे एक अक्टूबर 2019 को तीन सौ पंद्रह रुपये बढ़ के चला गया है। नवंबर में फिर ये गिरा है दो सौ तिहत्तर रुपये पे और दिसंबर में तीन सौ पैंतालीस रुपये में देखा गया है। वहीं पे अगर एक जनवरी 2020 को देखोगे तो ये तीन सौ पचास रुपये पहुंच गया है और वहीं एक फरवरी 2020 को तीन सौ सत्तर रुपये के करीब में पहुंच गया है। आ-, आज की डेट में 18 फरवरी 2020 में अगर उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विस के शेयर प्राइस की बात करें तो तीन सौ रुपये है। अब आपका हिस्टोरिकल रिटर्न कैसे और कितना हुआ ये भी हम देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप फर्स्ट मार्च 2019 को 100 शेयर खरीद लेते, ये जीवन फिनेंशियल सर्विस का दो सौ उनहत्तर रुपये सत्तर रुपये सौ शेयर सत्ताईस हज़ार नौ सौ रुपये का, यहाँ नौ सौ सत्तर रुपये का आपका इन्वेस्टमेंट होता। एक मई 2019 को आपका जो फंड का वैल्यू हो जाता, जो कि शेयर का उस समय प्राइस चल रहा था तीन सौ चौबीस रुपये नब्बे पैसे, आपके फंड का वैल्यू कितना हो जाता, बत्तीस हज़ार चार सौ रुपये हो जाता। वहीं पे एक जुलाई 2019 को आपके फंड का वैल्यू कितना हो जाता, यहाँ पे घट जाता उनतीस हज़ार, ऑलमोस्ट ट्वेंटी नाइन थाउजेंड आठ, यहाँ पे ऑलमोस्ट twenty nine thousand eight hundred यहाँ देखने को मिला है, क्योंकि शेयर का प्राइस जो एक जुलाई 2019 को टू नाइन्टी एट रुपये चल रहा था। चलो एक सितंबर 2019 को अगर देखें तो तीन सौ चार रुपये चल रहा था। आपके फंड का वैल्यू हो जाता तीस हज़ार चार सौ। आपने पैसा कितना लगाया था, सत्ताईस हज़ार नौ सौ सत्तर, और सितंबर 2019 में आपके फंड का वैल्यू तीस हज़ार चार सौ रुपये हो जाता है। नवंबर 2019 में यही थोड़ा सा घट जाता है और सत्ताईस हज़ार तीन सौ रुपये हो जाता है, क्योंकि शेयर का प्राइस दो सौ तिहत्तर रुपये हो जाता है। फिर एक जनवरी अगर 2020 की बात करें, तीन सौ उनचास रुपये शेयर का प्राइस चलता है, आपका 100 शेयर जो वैल्यू जाता है वो चौंतीस हज़ार नौ सौ रुपये। रिटर्न के मामले में 25% का रिटर्न। अभी एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी 9 से 10 महीने का पीरियड कंप्लीट हुआ है और यहाँ से 25% का रिटर्न आपको दिख रहा है। चलिए वहीं पे अगर देखें 18 फरवरी 2020 आज के डेट में इस शेयर का प्राइस तीन सौ अट्ठासी रुपये चल रहा है। आपके 100 शेयर का कितना वैल्यू हो जाता, अड़तीस हज़ार आठ सौ रुपये। आपने पैसा कितना लगाया, सत्ताईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। रिटर्न के मामले में यहाँ पे 38% का रिटर्न है। एक साल के अंदर थर्टी एट परसेंट का रिटर्न कोई भी MUTUAL FUND दे तो सकता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टफ है, रिस्क बहुत ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे आपको ईजिली 38% का रिटर्न मिल रहा है। कोई स्टॉक भी अगर 38% का रिटर्न देगा तो वो भी स्मॉल कैप स्टॉक होगा, बहुत ज़्यादा रिस्की होगा। लेकिन आज के डेट में अगर आप इसका रिटर्न देखो तो आप देख सकते हो यहाँ पे 38% का रिटर्न है। मैं आपको ये दो कंपनी आपके सामने क्यों लेके आया, क्योंकि ये पिछले साल ये ipo आए थे और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। ये अगर सेकेंडरी मार्केट में जब से ये ट्रेड होना स्टार्ट हुआ है, अगर उस समय से भी अगर आप पैसा लगाते तो रिटर्न के मामले में अगर IRCTC की बात करें तो सिर्फ आप देख सकते हो 6 से 7 महीने में 165% का रिटर्न। वहीं अगर उज्जीवन फाइनेंस सर्विस की बात करें तो एक साल में 38% का रिटर्न आपको देखने को मिला है। मेरा कहना ये है कि आने वाले टाइम में बहुत सारे ipo आने वाले हैं। अगर आपको उसका अलॉटमेंट नहीं मिल रहा है कोई बात नहीं, जब वो कंपनी सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होने लगे तो आप बाय कर सकते हो, आपको ईजिली आपको शेयर मिल जाएंगे। तो आप वैसे कंपनियों पे फोकस करो जिसका ipo आने वाला है, क्योंकि रातों रात आपका पैसा दुगना हो जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके सामने अपॉर्चुनिटी होता है और उस अपॉर्चुनिटी को आपको ग्रैब करना पड़ेगा। आप ट्रेडिशनल इन्वेस्टर हो फिर एक स्मार्ट इन्वेस्टर हो, इन दोनों बातों को समझो। अगर एक स्मार्ट इन्वेस्टर हो तो ऐसे ऐसे अपॉर्चुनिटी को हमेशा ग्रैब करना पड़ेगा। मैं जो बात करूंगा कि अब आने वाले टाइम में कौन-कौन से ipo आने वाले हैं, बहुत ही बड़े-बड़े ipo जो अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाता है तो रिटर्न के मामले में रातों रात आप दुगना और तीन गुना पैसा कमा लोगे। पॉइंट वन परसेंट अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिल पाता है तो आप सेकेंडरी मार्केट में जिस दिन से ट्रेड होता है उस दिन से अगर आप, अ, शेयर बाय कर लेते हो तो 100 शेयर भी रखते हो तो आपको रिटर्न काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। लेकिन कौन-कौन से ipo मार्केट में आने वाले हैं इस 2020 में, वो आपको ध्यान देना पड़ेगा। मैं आज आपको ये भी बता रहा हूँ कि कौन-कौन से ipo आने वाले हैं। चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, most famous upcoming IPOs of 2020, यहाँ पे देख सकते हो SBI card IPO ये आने वाला है। मैंने इस पे एक वीडियो बनाया, आप देख सकते हो। SBI card IPO का जो ipo साइज है वो साइज है वो 9600 करोड़ का यहाँ पे है। बहुत बड़ा यहाँ पे देख सकते हो, बहुत बड़ा यहाँ पे ipo साइज है। तो आप देख सकते हो sbi card का ipo है, आप इसको मिस मत करना। अलॉटमेंट अगर ले सकते हो तो लेना, लेकिन अगर पॉइंट वन परसेंट आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है, आप सेकेंडरी मार्केट में जिस दिन ट्रेड होता है उस दिन आप बाय कर सकते हो और ईजिली आपको मिल जाएगा। चलिए जो नेक्स्ट है वो देख सकते हो बजाज एनर्जी ipo है। इसका जो टोटल ipo साइज होगा वो 5450 करोड़ का यहाँ पे होगा। यहाँ भी अगर आप अलॉटमेंट के लिए इशू रिक्वेस्ट करते हो और अगर इन द केस नहीं मिल पाता तो सेकेंडरी मार्केट में जब आए तो आप इसको ट्रेड कर सकते हो। चलिए कैम्स ipo की बात करें तो ये 1500 करोड़ का ipo साइज है। वहीं पे अगर लोधा डेवलपर्स ipo की बात करें तो ये भी बहुत बड़ा ipo है, 5500 करोड़ का यहाँ पे ipo देख सकते हो जो कि अपकमिंग है। इन सारे ipo का कोई डेट अभी फिक्स नहीं है, लेकिन जैसे जैसे ये ipo आएगा मैं आपको हमेशा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। चलिए जो नेक्स्ट है आप देख सकते हो यहाँ पे मोंटी कार्लो का लिमिटेड ipo का 550 करोड़ का है। वहीं पे जो नेक्स्ट है जो बहुत बड़ा ipo है मेरे लिए UTI AMC ipo, ये भी जब ipo मार्केट में आएगा आपको रिटर्न रातों रात पैसा दुगना और तीन गुना दे देगा। वहीं पे जो नेक्स्ट बहुत बड़ा ipo है जिसकी मैं अब पुराना एक वीडियो बना चुका हूँ जिसपे बहुत ज़्यादा है LIC ipo, इसका अभी ipo का साइज़ डिसाइड नहीं आया है, लेकिन इतना है कि ऑलमोस्ट कहा जाए तो नब्बे हज़ार करोड़, ऑलमोस्ट नब्बे से अस्सी से नब्बे हज़ार करोड़ का फंड यहाँ पे ipo का साइज हो सकता है। ये एक अंदाज़ा है लेकिन श्योर एंड सर्टेन नहीं है। तो आप देख सकते हो ये ipo है मार्केट में आने वाला है। आप अगर रातों रात इसमें अगर आप पैसा लगाते हो, अलॉटमेंट मिल जाता तो रातों रात पैसा आपका दुगना हो जाएगा। इन द केस नहीं मिलता है सेकेंडरी मार्केट में जब आए तो ट्रेड करो, लेकिन सारे ipo नहीं करने। इसमें भी मैं आपको बताऊंगा SBI card ipo पे आप बिलीव कर सकते हो, बजाज एनर्जी ipo पे आप बिलीव कर सकते हो। यहाँ पे आप कह सकते हो कि अगर थोड़ा सा बिलीव UTI AMC ipo पे और LIC ipo पे आप बिलीव कर सकते हो और इसमें आप अपना पैसा लगा सकते हो। ये, ये जो ipo आने वाला है, अगर आपने सही टाइम पे सही क्लिक करके और पैसा लगाया ना और आपको अलॉटमेंट मिल गया तो पैसा तो आपका सोना बन जाएगा। ये वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएं। आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।